Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ दशहरे पर निबंध। मैं आपके साथ 200 शब्दों में ये निबंध शेयर करूँगी। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगी, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो शुरू करते हैं हम अपनी वीडियो। दशहरे का त्यौहार पूरे भारतवर्ष में बड़े धूमधाम से मनाया जाता है। दशहरा हिंदू धर्म का एक प्रसिद्ध त्यौहार है। दशहरे को विजयदशमी के नाम से भी जाना जाता है। यह त्यौहार प्रतिवर्ष अश्विन माह माह के शुक्ल पक्ष में दशमी को मनाया जाता है। इस त्यौहार की शुरुआत इसके नौ दिन पहले से हो जाती है। दशहरे के त्यौहार के नौ दिन पूर्व से नवरात्रि की पूजा होती है, जिसमें माँ नौ दुर्गा के माँ दुर्गा के नौ रूपों की पूजा की जाती है और लोग नौ दिन के उपवास करते हैं। नौ दिन की नवरात्रि के पश्चात दसवें दिन दशहरे का पर्व मनाया जाता है। दशहरे के दिन रावण, मेघनाथ, कुंभकर्ण के पुतले जलाए जाते हैं। ऐसा माना जाता है कि इस दिन भगवान श्री राम ने रावण का वध किया था तथा सीता को रावण की कैद से आज़ाद कराया था। तभी से प्रतिवर्ष रावण के पुतले को जलाकर यह त्यौहार मनाया जाता है। इस दिन मेलों का आयोजन किया जाता है। बाज़ारों में खूब रौनक होती है। हिंदू धर्म की मान्यता के अनुसार यह दिन बहुत शुभ होता है, क्योंकि इस दिन भगवान श्री राम ने रावण का वध करके बुराई पर अच्छाई की विजय प्राप्त की थी। इसीलिए इस दिन को हिंदू धर्म के लोग एक शुभ दिन मानकर अपने किसी भी नए काम की शुभारंभ करते हैं और इस दिन लोग वाहन पूजा, शास्त्र पूजा आदि भी करते हैं। दशहरे का त्यौहार न केवल अपने भारत में अपितु कुछ अन्य देशों में भी बहुत धूमधाम से मनाया जाता है। हिमाचल के कुल्लू में बहुत बड़े मेले का आयोजन किया जाता है। मैसूर का दशहरा भी बहुत प्रसिद्ध है। यह त्यौहार अधर्म पर धर्म की विजय प्राप्ति का प्रतीक है। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाना बिल्कुल ना बिल्कुल ना भूलें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thanks for watching my video.